भारत के राजस्थान की भूमी पर एक ऐसा मंदिर भी है जहां देवी देता आसिरवात तो देते ही है और साथ ही साथ लकवा यानी पैरलाइसिस जैसे भयंकर रोगों को रोगियों से मुक्त भी कर देते हैं। यहां कोई लॉजिक काम नहीं करता क्योंकि लॉजिक से परे जो चीज होती है उसे चमतकार कहते हैं और जो वैक्ति उस चमतकार से रूबरू हो जाता है उसकी आस्था इश्वर में और भी गहरी हो जाती है। कहा जाता है कि लगब 500 साल पहले संत चदरुदास जी इस गाउं में आये थे। वे बहुत ही सिद्ध संत थे और वे अपनी तपस्या से लोगों के रोगों का इलाज करते थे। लोगों का मानना है कि जब उन्होंने अपना सरी त्याग दिया तो उनकी समाधी बना दी गए। उनकी समाधी के साथ फेरे लगाने से ही आज भी लोग पैरलाइसिस के रोग से मुक्त हो जाते हैं। आपको ये जानकर बहुत आश्चरी होगा कि इस मंदिर में लकवे का इलाज ना तो कोई डॉक्टर करता है, ना ही कोई पंडित करता है और ना ही कोई वैद हकीम करता है। इस मंदिर के बारे में ये कहा जाता है कि आपको यहाँ 7 दिन के लिए मरीज के साथ यहाँ आना होता है और यहाँ इस्थित समाधी के 7 दिनों तक परिक्रमा करनी होती है उसके बाद हवन कुन के भभूत लगाई आती है और फिर होता है चमतकार मरीच के बिमारी धेरे धेरे ठीक होने लगती है उसके हाथ पैर हिलने लगते है कहा जाता है कि जो मरीच लकवे के कारण बोल नहीं सकते वे भी धेरे धेरे बोलने लगते हैं कहा जाता है कि इस मंदिर में इलाज के लिए आए मरीजो और उनके प्रियजनों के रहने और खाने की व्यवस्था मंदिर निशुल करता है इस मंदिर में होने वाले चमतकार, किर्ती और महिमा देखकर भक्त काफी संख्या में दान देते हैं और दान में आए पैसों को यह मंदिर जन सिवा में खर्च करता है कई बुद्धी जीवी और तार्किक सोहब के लोग इसे अंदविस्वास भी करार देते हैं लेकिन अगर मरीजों को इससे फाइदा हो रहा है तो इसे अंदविस्वास बिलकुल नहीं कहा जा सकता बलकि ये पूरा खेल संपून विस्वास से निर्मित होने वाले चमतकार का है दोस्तों जैसे कि हमने कहा कि राजस्थान के नागोर जिले के बुटाटी धाम में बिना किसी दवाई के लकवा यानि पैरलाइसिस का इलाज किया जाता है और रहने खाने की ववस्ता निशुल की जाती है तो इस वीडियो को जादा से जादा शेर कीजिए ताकि जरुत मन्द की मदद हो सके इस मंदिर में होने वाले इस चमतकार के बारे में आपका क्या विचार है